इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है. इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है. इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम्म करता है और अधिक्तम लाग प्राप्त करने के लिए आपको इसे नियमित रूप से लेना चाहिए. यदि आप इसका उपयोग औस्टियो परोसिस के इलाज के लिए कर रहे हैं तो आपको अन्य दवाएं भी निर्धारित की जाएंगी. यह दवा उपचार के एक का केबल एक हिस्सा हो सकती है जिसमें आपके आहार में बदलाव करना और केल्शियम और विटामिन की खुराक लेना भी शामिल है. अपने आहार में पर्याप्त केल्शियम और विटामिन डी सुनिश्चित करने के लिए आपको उन खाद्य पदार्थों के बारे में जाने जिन्हें आपको खाना चाहिए. हिबोन डियोरल ड्रॉप्स के कुछ साइड एफेक्ट हैं और कोई भी सामान्य नहीं है. यदि आप बहुत अधिक लेते हैं तो आपको कमजूरी, मानस्पेशियों में दर्द या आपके मुँँ में धातु जैसा स्वाद महसूस हो सकता है. यदि ऐसे किसी भी दुश्प्रभाव का अनुभव हो, तो अपने डॉक्टर से बात करें. वे लक्षनों को कम करने या उनका इलाज करने में आपकी मदद कर सकते हैं. इस दुश्प्रभा को लेने से पहले आपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपके रक्ट में कैल्शियम का उच्चस्तर है या यदि आपको दिल, किड्नी या लीव की कोई बीमारी है. कुछ अन्य दवाएं विटामिन D3 के अवशोशन को कम कर सकती हैं. इसलिए अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप सुरक्षित हैं यह सुनिश्चित करने के लिए ले रही हैं. यह दवा गर्भावस्था के दोरान मदद कर सकती है जब आपके शरीर को अधिक विटामिन D की आवश्यक्ता होती है लेकिन बहुत अधिक आपके बच्चे को नुक्सान पहुँचा सकता है. अपने डॉक्टर से चर्चा करें. लेकिन अगर आपके पास पर्याप नहीं है तो आपको यह दवा पूरक के रूप में दी जाएगी. लाब पाने के लिए इसे नियमित रूप से लेते रहना जरूरी है. आप इसे काम करते हुए नहीं देख सकते हैं लेकिन अपनी हर्डियों की सुरक्षा के लिए इसे लेते रहें. इसके अतिरिक्त, यह आपकी प्रतिरक्षा को बढ़ा सकता है और विबिन संक्रमनों के खिलाफ शरीर की प्रतिरोधक शम्ता को बढ़ा सकता है. आस्टियोपरोसिस का इलाज आस्टियोपरोसिस एक सामान्य स्थिती है जो हर्डियों को कमजोर कर देती है, जिससे वे नाजुक हो जाती हैं और तूटने की अधिक संभावना होती है. यह अकसर महिलाओं में मैनोपॉज के बाद होता है. विटामिन D कैल्शियम के अवशोशन के लिए महत्वपूर्ण है और आपके शरीर में कैल्शियम और फॉस्फेट की मात्रा को नियंत्रित करने में मदद करता है. यदि आपके पास पर्याप्त कैल्शियम नहीं है तो यह आपकी हड्डियों को नुकसान पहुँचा सकता है. यह आपकी हड्डियों को मजबूत और स्वस्थ रखने में मदद करेगा और उनके कमजोर होने और तूटने की संभावना को कम करेगा. आप नियमित व्यायाम विशेश रूप से वजन बढ़ाने वाले व्यायाम कैल्शियम और विटामिन डी युक्त स्वस्थ भोजन खाने और शराब और तंबाकू का सेवन कम करके अपनी हड्डियों की ताकत में सुधार करने में मदद कर सकते हैं. अधिकांश दुषप्रभावों को किसी भी चिकित सा ध्यान देने की आवश्यक्ता नहीं होती है और गायब हो जाते हैं क्योंकि आपका शरीर दवा में समायोजित हो जाता है. अपने चिकित सक से परामर्ष करें यदि वे बने रहते हैं या यदि आप उनके बारे में चिन्तित हैं. हिबोन के सामान्य दुषप्रभाव कोई आम साइड इफेक्ट नहीं देखा गया. हिबोन ओरल ड्रॉप्स का उप्योग कैसे करें? इस दवा को अपने डॉप्टर द्वारा बताई गई खुराक और अब धी में लें. उप्योग से पहले दिशाओं के लिए लेबल की जांच करें. इसे एक चिनित ड्रॉपर से मापें और इसे निर्देशा नुसार लें. इबोन दी ओरल ड्रॉप्स को भोजन के साथ लेना बेहतर होता है. वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद.